किसान क्रामती का आज 32 दिन है, बॉर्डर पर किसानों का धरना 32 दिनों से चल रहा है बड़ी बात यह कि किसान सरकार से बातचीत करने के लिए तयार हो गया है देखिए अभी की बड़ी खबर क्या है बड़ी खबर यह कि किंद्र सरकार से शर्टों के साथ बाचीत को किसान तयार हो गए है 29 दिसंबर सुभे 11 बजे बाचीत के लिए किसान तयार हुए है यह समय तया किया गया है किसानों ने बैठक में चर्चा के मुद्दो की शर्ट भी रखी है तीनों किरशी कानून को रद करने पर किसान अड़े हुए है 29 तारीकों सुभे 11 बजे का समय दिया गया है जब किसान और सरकार मिल बैठकर एक बार फिर से किरशी कानून पर चर्चा करेंगे हलाकि कहना ये कि किसानों ने कुछ शर्टे रखी और उन्हीं शर्टों के साथ वो मानने को तयार है अब देखना ये कि क्या सरकार किसानों की शर्टों को मानती है ये बैठक जो है वो सार्थक होती है या नहीं हमने एक तो चित्थी लिखी है गॉर्मेंट को कि हम बातचीत करने के लिए 29 तारीख को 11 बज़े तैयर है और अजंडा हमने फोकस की एकदम पॉइंटरली फिक्स किया है कि अजंडा हम तीन कानून को रपील करने का क्या प्रसीजर अडाप्ट किया जाए तीस तारीख को अगर बातचीत पे कुछ यादा कुछ नहीं निकलता है तो सारे पंजाब हो रहाना से ट्रेक्टर को मंगवाया जाएगा और ट्रेक्टर मार्च निकलेगा केमपी के उपर टूवर्ड्स टिक्री और अब आपको हम ये समझाते हैं कि किन चार शर्तों के साथ किसान सरकार से बातचीत के लिए तयार हुए है जिन शर्तों की बात हम कर रहे थे तो किसानों की चार शर्त क्या है ये आप समझे देखिए हम आपको ग्राफिक्स के जरिये समझा रहे हैं दिल्ली बिल ड्राफ्ट में बदलाओ की प्रक्रिया हो और चौथी एहन शर्त ये है कि पराली कानून से किसानों को बाहर किया जाए तो किसानों का ये कहना है कि इन चार शर्तों को सरकार मानेगी तब ही हमारा ये आंदोलन खत्म होगा अब क्या इन चार शर्टों को सरकार मानेगी ये सबसे बहत पूर्ण है और किसान तो ये कह रहे कि जब तक ये शर्ट नहीं मानी जाएगी तब तक हम अपना अंदोलन खत नहीं करेंगे और अब आपको किसानों के अंदोलन की 32 तस्वीर दिखाते हैं हर रोज हम आपको किसानों के अंदोलन की लगातर तस्वीर दिखा रहे हैं कि कब से अंदोलन शुरुआ और आज की दिन में हालात क्या है देखिए कपकपाती ठंड में पिछले 26 नवंबर से किसान दिल्ली के अलग-अलग बॉर्डर पार इसी तरीके से धर्ना दे रहे हैं और ये पूरी तस्वीर है किसानों के आंदोलन की कि एक-एक दिन में किसानों के आंदोलन में कितनी धार आई, कितनी तेजी आई और किसान कह रहे हैं कि हम इसी तरीके से आंदोलन करते रहेंगे जब तक सरकार हमारी मांगो को नहीं मानती है